Hi divine family, welcome back to the channel. And uh, ये बहुत शॉर्ट एंड स्वीट रीडिंग मैं आप सबके लिए बना रही हूँ, ठीक है। आज uh, पता लगाते हैं जिस भी पर्सन के लिए आप uh, कोई कार्ड चुनेंगे, ठीक है, उनकी लाइफ में क्या चल रहा है, क्या सिचुएशन है एंड uh, फ़िलहाल उनकी क्या स्थिति है, उनके जीवन में क्या चल रहा है, ठीक है। सो, कोई भी तीन पर्सन के लिए आप अलग अलग कार्ड्स चुन सकते हैं, ठीक है। मैं आपको तीन ऑप्शंस दूंगी। तो ये एक पिक अ कार्ड रीडिंग है और मैं यहाँ पे आपको तीन कार्ड्स के ऑप्शंस दूंगी, ठीक है। आप एक पर्सन, आप किसी भी एक पर्सन के लिए एक कार्ड चुन सकते हैं और आप अलग अलग तीन लोगों के लिए तीनों में से कोई से भी एक कार्ड चुन सकते हैं, ठीक है। सो ये है हमारा ऑप्शन नंबर वन, ये है हमारा ऑप्शन नंबर टू और ये है option number three. Yes, okay. तो option one, option two and option three, ठीक है। आप अपनी आंखें बंद करके कोई सा भी एक कार्ड किसी भी एक पर्सन के लिए चुन लीजिए और मैं आपको बताऊंगी फ़िलहाल अभी उनकी क्या स्थिति है, अभी वो किस सिचुएशन में है और फ़िलहाल उनकी लाइफ में क्या चल रहा है और वो आपके लिए कैसे भाव रखते हैं, ठीक है। So let's see, option number one को पहले ले लेते हैं। या सो द वर्ल्ड का कार्ड मुझे बता रहा है कि अभी ये जिस किसी के लिए भी आपने ये कार्ड चुना है फ़िलहाल वो आपसे दूर है, ठीक है। कुछ डिस्टेंस देख रही हूँ मैं आपके और उनके बीच में। एंड पास्ट में हो सकता है ये इनके साथ आपका कुछ कार्मिक कनेक्शन रहा हो, कुछ कर्मों का लेन देन था, ठीक है, आपस में, जो कि पूरा हो चुका है। आपकी और उनके कार्मिक साइकिल कंप्लीट हो चुके हैं, ठीक है। इस वजह से अब आप उनसे दूर हो चुके हैं, वो आपके जीवन से दूर हो चुके हैं। मैं आप लोग के बीच में बहुत सारा डिस्टेंस देख रही हूँ, ठीक है। और ये भी हो सकता है कि आप दोनों के बीच में अगर कोई परेशानी थी, किसी तरह की कोई दिक्कतें थी, है ना, तो वो दिक्कतें अब दूर हुई हैं। तो ये भी हो सकता है कि कोई आपसे डिस्टेंस पे है, कोई दूर है और वो हो सकता है आपसे मिलने आना चाहे। सो यस, यहाँ पे कुछ डिस्टेंस दिख रहा है मुझे और ये मुझे आपके कार्मिक पर्सन लग रहे हैं, इनके साथ आपका कोई ट्विन फ्लेम कनेक्शन नहीं है, ठीक है। ये कोई कर्मों का लेन देन है इनसे जो पूरा हो चुका है, कार्मिक साइकिल कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। तो कुछ कंप्लीशन हुआ है, कुछ हो सकता है चीज़ें आपके और उनके बीच में ख़त्म हुई हो, कुछ ओवर हुआ हो, हो सकता है कोई रिलेशनशिप ओवर हुआ हो, या हो सकता है कोई बहुत कठिन आप लोग के बीच में कुछ कार्मिक चल रहा था, कुछ बहुत डिफिकल्ट सिचुएशन चल रही थी, वो डिफिकल्ट सिचुएशन ओवर हुई हो, ठीक है।
यहाँ पे ये भी दिख रहा है मुझे। तो आते हैं नेक्स्ट ऑप्शन नंबर टू पे, कार्ड नंबर टू पे। या सो ये जिस किसी की भी एनर्जी मुझे दिख रही है, इनसे आप डेफिनेटली बहुत दूर हो गए हैं। आपके और इनके बीच में बहुत ज़्यादा दूरियाँ आ चुकी हैं। आपसे, आपके और इनके बीच में बहुत ज़्यादा दूरियाँ आ चुकी हैं, बहुत डिस्टेंस हो चुका है, ठीक है। हो सकता है वो बहुत कठिन सिचुएशंस को झेल चुके हैं, बहुत कठिनाइयाँ झेल चुके हैं। हो सकता है आ, किसी तरह से ये आपसे निराश है या आप इनसे निराश हैं। आप में और उनमें हो सकता है कुछ you know misunderstandings हुई हो, जिसके चलते आप लोग के बीच में कुछ डिस्टेंस आया है, दूरियाँ आई हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मैं रिश्तों में डेफिनेटली कुछ दूरियाँ देख रही हूँ, सेपरेशन देख रही हूँ, एंडिंग्स देख रही हूँ और इनके जीवन में डेफिनेटली कुछ नई बिगनिंग्स आ रही हैं, कुछ नई चीज़ों की तरफ ये आगे बढ़ चुके हैं, ठीक है। तो इनके जीवन में भी कुछ नई चीज़ें अभी फ़िलहाल चल रही हैं। आते हैं थर्ड कार्ड पर, देखते हैं कि थर्ड कार्ड किसके लिए आपने चुना है। या सो ये जिस किसी के लिए भी चुना है, इनके मन में आपके लिए बहुत सारा प्यार है, ठीक है। ये बहुत ज़्यादा भावुक पर्सन है, बहुत इमोशनल पर्सन है एंड uh, ये आपके लिए बहुत प्यार फील करते हैं, ठीक है, या करती हैं। तो बहुत ही इमोशनल पर्सन है, बहुत प्रेम है, बहुत ममता है इनके मन में, ठीक है। आपके लिए बहुत सारा प्यार है एंड uh, वैसे भी ओवरऑल अगर देखा जाए तो ये बहुत इमोशनल पर्सन है, जो कोई भी है जिनके लिए आपने थर्ड कार्ड चुना है, ठीक है। और हो सकता है इनकी राशि कर्क राशि हो एंड यस अक्वेरियस हो, कुंभ राशि हो, मीन राशि हो, तो ये कुछ राशियाँ मुझे दिख रही हैं यहाँ पे, राइट। ये बहुत ज़्यादा इमोशनल पर्सन है और आपके लिए भी बहुत सारा प्यार इनके मन में है। ओवरऑल uh, ये जो कोई भी है इनके मन में बहुत सारा you know प्यार है सबके लिए एंड uh, बहुत ममता का भाव है इनके मन में। यस, तो ये एनर्जी मुझे बता रही है। आपने अगर ये थर्ड कार्ड चुना है किसी के लिए, ठीक है, तो आपके लिए इनके मन में डेफिनेटली बहुत सारा प्यार है। आपको लेकर के ये बहुत इमोशनल है और आप इनके लिए बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट पर्सन है, ठीक है। आप इनकी लाइफ में बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। यस, सो ये तीनों कार्ड्स आए हैं एंड uh, ये आपके लिए कहीं पर स्पेसिफिक होंगे। तो आपने जिस किसी के लिए भी ये तीनों कार्ड्स में से जो भी कार्ड किसी के लिए चुना है तो ये अभी फ़िलहाल उनकी सिचुएशन है। और जो थर्ड कार्ड वाले पर्सन है, फ़िलहाल उनके जीवन में बहुत सारा अभी सेटिस्फैक्शन है।
उनका जीवन बहुत अच्छा चल रहा है और वो आपके लिए बहुत सारा प्यार फील कर रहे हैं, ठीक है। अभी फ़िलहाल वो अपनी लाइफ से बहुत सेटिस्फाइड है और बहुत ही अच्छा कर रहे हैं वो जीवन में और आपके लिए बहुत पॉजिटिव फीलिंग्स हैं उनके मन में, ये चीज़ मैं देख रही हूँ, ठीक है। आपके लिए एंजल्स के डाउनलोड्स भी ले लेते हैं, देखते हैं क्या मैसेजेस आ रहे हैं एंजल्स के आपके लिए। I am attracted to this one, you are steaming hot, okay, तो आप बहुत ज़्यादा हॉट हैं, बहुत अट्रैक्टिव हैं, ये मैसेज आया है यहाँ पे। Now they want to fix things with you, don't. तो आपके साथ कोई चीज़ें ठीक करना चाहते हैं, ठीक है, लेकिन आपको मना किया जा रहा है कि आपको बिल्कुल भी ऐसा नहीं होने देना है, उनको क्षमा नहीं करना है। Okay, yes, you left them speechless, आपने उनको निशब्द कर दिया, ठीक है, अब उनके पास शब्द नहीं है, किसी के पास शब्द नहीं है, आपने उनको पूरी तरह से, उनकी बोलती बंद हो गई। Yes, your haters don't even sleep, आपके हेटर्स सो भी नहीं पाते हैं चैन से, ठीक है, उनको इतनी ज़्यादा परेशानी, इतनी ज़्यादा जलन है आपसे कि उनकी नींदें हराम हुई पड़ी हैं। या गॉड प्रमोटेड you, ईश्वर ने आपकी तरक्की करी है, ईश्वर ने आपको प्रमोट किया है, दिव्य शक्तियों ने आपको प्रमोट किया है। Yes, you will be publicly rewarded, आपको पब्लिकली रिवॉर्ड दिया जाएगा, ठीक है, आपको पब्लिकली सम्मानित किया जाएगा, ठीक है। यस, ये मैसेज आ रहा है, जिस किसी के लिए भी ये रेजोनेट हो रहा है। Okay okay, I am sorry for hurting you, I truly love you. तो आपको कोई कह रहा है कि I am sorry for hurting you, आपसे माफ़ी मांग रहे हैं वो, है ना, बट वो, वो बोल रहे हैं कि वो आपसे बहुत प्यार करते हैं, लेकिन आपको मना किया जा रहा है, उनके साथ कुछ भी ठीक नहीं करना है क्योंकि वो अभी सुधरे नहीं है। यस, टैरो रीडर्स, हो सकता है ये मैसेज किसी टैरो रीडर के लिए जा रहा है, कोई टैरो रीडर है उनके लिए ये मैसेज आ रहा है। You will live your dream this year. Yes, तो आप इस साल अपने ड्रीम, अपने जो सपने आपने सजाए थे, आप उनको जिएंगे, ठीक है, आपके सारे सपने पूरे होने वाले हैं इस साल। Yes, okay, this one, big sum of money. Yes, भारी मात्रा में धन आपकी तरफ आने वाला है, अपार धन का आशीर्वाद आपके जीवन में आने वाला है, आ चुका है। यस, बहुत क्लियर मैसेजेस हैं ये। ओके, डाउन विद फीवर, किसी को फीवर है, किसी को बुखार चढ़ा हुआ है, कोई बीमार है। हम्म, okay, या your good karma is coming to you तो आपके जो अच्छे कर्म है, आपके जो पुण्य कर्म है, वो आपके लिए आ रहे हैं आशीर्वाद के रूप में, ठीक है? धन के रूप में, आपकी तरक्की के रूप में, आपके पुण्य कर्म आपकी तरफ़ आ चुके हैं। The third eye chakra healed yes तो आपका जो थर्ड आई चक्रा जो खराब करने की कोशिश करी गई थी, आपके थर्ड आई चक्रा को डैमेज करने की कोशिश करी गई थी डिस्टर्ब करने की कोशिश करी गई थी ब्लॉक करने की कोशिश करी गई थी, जिसकी वजह से आपको हेडेक फील हो रहा था, सर में दर्द फील हो रहा था, आप सो नहीं पा रहे थे, है ना? जजमेंट सही गलत का निर्णय आप नहीं ले पा रहे थे तो आपका थर्ड आई चक्रा हील हो गया है। ये मैसेज आया आपके लिए, ठीक है? One last your spouse is craving for your attention yes तो आपके जो स्पाउस हैं, आपके जो पार्टनर हैं, आपके हस्बैंड आपकी वाइफ वो आपके अटेंशन के लिए क्रेव कर रहे हैं, उनको आपका अटेंशन चाहिए। आप उनको ध्यान, आप उन पर ध्यान दीजिए, थोड़ा समय उनके साथ बिताइए, ठीक है? वो आपका वेट कर रहे हैं। सो, ये मैसेज आ रहा है बहुत क्लियर ओके राइट ओके या सो ये कुछ मैसेजेस आए हैं आपके लिए और इसी के साथ मैं ये रीडिंग कंक्लूड कर रही हूँ फ्रेंड्स ये शॉर्ट एंड स्वीट रीडिंग आप सबके लिए एंड uh, मैं फिर से नई रीडिंग में आपसे मिलती हूँ ठीक है? Thank you so much friends thanks a lot I hope and pray for the best for all of you thank you so much love you all.